सस्रीकाल नमस्कार वेलकम टू आल बहु बहुत स्वागता तो आड़े सारे अंदा पंजाब अड़ा 24-7 चैनल ते जिते प्रेपरेशन हो रही है पंजाब दे सारे एक्जाम्स दी हासी ले क्यारे एक नमा्षो जी दना है सादा पंजाब साड़ी गलवाब जिस विछ आपा गाल करेंगे पंजाब दे पंजाबीयाँ बारे खासकरके पंजाब दे नोजवाना दे पव ख़़धी गलवारे ओ सारे मुद्दे ओ ऐहम मुद्दे जो पंजाबियाँ दे future डिसाइड करनेगे चाहिए पॉलिडिकल हुवे चाहिए एकनॉमिकल हुवे किसी भी तरीकना उदी गलवात कीती जाएगी जो स्टार्ट होन जा रहा है हार रहत्वार स्वेरे ग्यारा होगे लाइक शेर से सब्सक्राइब करो पंजाब अड़ा 24 7 चैनल नूँ टे डाउनलोड करो अप अड़ा 24 7 तो अड़ी बॉड अप्रनून तो यौल मानम इस नितिका हुटा अधन यह इंग्लिश फाकल्टी अट पंजाब अड़ा 24 7 और मैं आप सभी प्रदी स्टूड नवी स्टूडेंट का वेलकम करती पंजाब अड़ा 24 7 बर तो वाइस फर्स पॉल वेरी आप्टरून ची पुरनम जी बड़ी आप्टरून हरीश गर्ग जी गड़प्टनों प्रिकाशाब जी गड़प्टनों सेइम्रम जी गुड़प्टनों हरीश करग जी ने पुछया है कि PSPCL दे पेपर की में आ रहे है बहुत एजी आ रहे है हरीश जी पेपर जेड़े स्टूडेंट साड़ी क्लासे रेगुलर ला रहे हैं पंजाब बढ़ा है कोड़ी 4-7 ते उना वस्ते ते बहुत ही एजी है कि जेड़े सानों हजे तक जड़े एक्जाम जो होंगे बहुत एजी होंगे तो तुसी भी वरिया तरीके नाद अटेम्ट करोगे चलिए जाज सेशन को स्टार्ट करते हैं आज के सेशन में परस्ट अपॉल आज जो है बहुती स्पेशल दिन आज काइडनेस दे है थर्टीन निम्बर जो होता है दा कही न कहीं society में एक दूसरे को हम लोग हेट speech कही न कहीं मीडिया में बहुत ज़्धा हेट पलाया जाता है το कही न कहीं हम सोचल मेडिया के माधियम से एक दूसरे को dislikes भेचते हैं तो कही न कहीं यह बहुत important था कि एक ऐशप दिन बनाया जाया है जिसमें हम एक दूसरे को गिफ्ट में क्या दे काइडनेस दे एक दूसरे को सिंपथी एक दूसरे को एमपथी और कमपाशन के वे से कुछ ना कुछ दे तो बहुत इंपॉर्टेंट दीन है विश यू आल वर्ड काइडनेस दे शो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं वर्ड अप दे डे से धड बात करते हैं आज वर्ड की वोल में क्या पढ़ने जारे है एगे ऐई यह यह राज के वर्ड में तो फर्सट इंडियंट स्टार ज्योस। मतलब क्या होता है अगर कोई व्यक्ति बिमार है अगर कोई व्यक्ति को थोड़ा सा लग रहा है कि he is suffering from cold, he is suffering from cough, he is suffering from something तो अगर वो इंसान बिमार फील करता है तो उसे हम क्या कहते हैं under the weather, under the weather यादत है थोड़ा बहुत slightly बिमार है उसके लिए हम under the weather यूज़ कर सकते हैं संदीप चोहान जी, very good afternoon, जोती का कमबोज जी, good afternoon, वर्षा ठाकुर जी, good afternoon, स्वीती कॉर जी, good afternoon वर्षा ठाकुर जी, हो जाएगा syllabus cover लेकिन साथ साथ में मैं आपको recommend करूंगे अगर आप English की बात करते हैं, तो जितनी मेरी playlist में, जो जितनी videos है, there are around 60 videos in my competitive examination playlist वो जरूर देखनी है साथ में और अगर आप paid batch purchase कर रहे हो, याँ आपने किया हुआ है, तो उसमें हम grammar को detail में topic-wise पढ़ेंगे we are going to start our PSPSP batch on 16th November, that is Monday onwards, तो Monday से हम batch start कर रहे हैं, जिसमें हमने topic with practice उसको basically schedule बनाया है, जिसमें आपके तयारी हंजी हो जाएगी next idiom है हमारा, cross that bridge when we come to it, more important है, generally हम क्या करते हैं, हमना future की बाते आज present में करेंगे, अभी जबकि वो चीज हुई नहीं है और होने को भी बहुत समय है, let's say two months के बाद कोई काम होना है, let's say two months के बाद हमने कहीं trip पे जाना है, तो हम क्या करेंगे, हम आज से ही उनकी चर्चा करेंगे, let's say six months के बाद कोई event होगा, और आज हम सारा दिन लगा के उसके उपर चर्चा करेंगे, तो generally ये उस phrase के लिए, उस moment के लिए बोला जाते है, जब बिज आएगा, तब की तब सोचेंगे, जब कोई problem आएगी, तब की तब सोचेंगे, तब की तब देखेंगे, हाथ में नहीं है, जो चीज हमारे हाथ में है, वो है हमारा present, तो generally हम करते हैं ऐसा कि ये exam जो है, कब निकलेगा, क्या होगा, पेपर में, कैसे members बैठेंगे, कैसे board फैसला लेंगे, ऐसी चर्चंग में हम समय बर्बाद करते हैं, तो it is very important, cross that bridge when we come to it, third idiom है, you can say that again, that means, again मैं किसी से agree करता हूँ, या करती हूँ completely, 100% किसी बात से agree करता हूँ, suppose let's say, आपने कोई मुझे बात कही, तो मैं उस बात से agree करता हूँ, या करती हूँ, तो मैं कहूंगी, you can say that again, very, very important idiom again, हमारी exam point of view से, तो यह जितने भी important idioms होते हैं, मैं कुशिश करते हूँ, हम उनके ओपर एक बार जरूर बात करें, क्योंकि अगर आपने वो बात सुनी होगी मेरे से, तो आपके exam में ऐसा नहीं होगा, कि वो question आएगा, और आप नहीं attempt करके आएंगे, तो यह तीन idioms से, एक बार दोबारा देखते हैं, under the weather का मतलब होता है, अगर कोई व्यक्ति बिमार है, दूशरा है, cross that bridge when we come to it, जब कोई मौका आएगा, तब की तब देखेंगे, अभी क्यों फालतों की चर्चा करनी, ठीक है, you can say that again, when you are agreed to someone completely, आप किसी से 100% agree रगते हैं, करते हैं, त तो चलिए guys, आज हमारा जो sequence number है, that is 14, 14 series हमारी चल रही है, PSSB के बाच की, उससे पहले, I would like to tell you, वर्षा ठाकोर देखो, पढ़ाई time निकाल के करनी पड़ेगी, एक तो regular sessions लगाओ, ये रोज के रोज, इनकी रोज के रोज, वोकाबलरी की, rules की, एक copy बनाओ, उनके उपर लिखो, प्लस PSPCL से शुरू कर देना, उसे पीछे वाले चाहें ना करो, PSPCL और PSBB से शुरू कर देना, जो YouTube के sessions है, और paid batch में, yes, आपको attend करना पड़ेगा, अगर आप तयारी करना चाहते हो, ठीक है, अगर आपने लिया हुआ है, तो you should attend that batch is, नहीं लिया हुआ, तो you can purchase PSBB batch, जो कि मैं बताने जा रही हूँ, PSBB batch के लिए, ये code है, Y356, वैसे ये 7999 में जो है, ये शो करता है, इसका price, जैसे ही, आप ये code अप्लाइ करेंगे, कूपन कोड है, कोड को अप्लाइ करते ही, डारेक्ली आपको 1759 रूपीज में ये बैच मिल जाएगा, ये code बहुत important है, इस code से डारेक्ट डिसकाउंट आपको 78% का मिलेगा, 77% का डिसकाउंट आपको इस code से मिलेगा, 1% का डिसकाउंट अड़ा आप से purchase करने पर, तो अग अगर आप ये परचेस करना चाहते हैं, उसके टाइमिंग्स अप्लोड कर दिया है, कौन से subject का क्या timing देगा, सब अप्लोडेड है, आप एक बात चेक करके उसको जरूर परचेस करें, अगर आप ये परचेस नहीं करना चाहते हैं, तो पंजब का महाँ पैक है विद वानि आपके previous exams की recording देख सकते हो one year में आनेवल exams की तयारी कर सकते हो इसमें 519 mock test available है free of cost 4 e-books available है that all are free of cost सिरफ पंजाब का महा पैक परचेश करना one year की validity के साथ जो की again ये coupon code लगाएंगे Y356 इसमें आपको पढ़ जाएगा 3000 का और 2 years की validity के साथ भी 4000 के आसपास आपको ये coupon code लगाने के बाद मिल जाएगा तो ये coupon code जो है बहुत important है जो कि आपको याद रखना है ये कुछ batches के देखिए यहाँ पर जो जो चीजे हमारे ADA store भी available है वो ये सब हैं आप purchase कर सकते हैं महा pack है Punjab की GK की book है PWSP की book है PWSP का batch है जो कि हम live classes आपको provide करेंगे चो येस अगर आपको कोई question है आप comment section में लिख सकते हैं चो लिए guys start करते हैं आज के session को आप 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 मेरे को एक मिनट का टाइम देना यह जो spam है पहले हम इसी का कुछ काम करते हैं एक मिनट रुके जरब प्रस्ष्ट के अगर हम बात करें आज के session में इस पीपल हू बिलॉफ तो यह दो काम्टर विख से हम क्या कहते हैं पेट्रियेट केहते हैं कॉम्रेट केहते हैं कॉम्पैक्रियेट केहते हैं यह नेटिव्स केहते हैं सूरज काशब दाट इस करेक्ट ओफिशल सलेबस नहीं आया लेकिन देखो पेपर की डेट्स ओरडी मेंशन हो चुकी है सलेबस हमने अनलाइस किया है प्रीविएस पेपर्स में से उसी के अकॉर्डिंगली हम आपको पढ़ाएंगे पर्स्ट क्वेस्टन का सभी स्टूडेंट्स आंसर देंगे वेरी गुल आप्टनून तु यू आल जो नाई स्टूडेंट्स जुड़े हैं वश्या ठाकुर जी थांक्यू माम बैच ही लेना है इससे मुश्किल होता है हां जी दाट इस करेक्ट है बैच ले लीजिए यह Y356 कोड मैं आपको अलरी दे चुकी हूं डारेक्ली आपको 78% का डिस्काउंट इससे मिल जाएगा अड़ा की आपसे पर्चेस करना यूस कॉइंस करके उसमें आप्शन आता है वो जरूर यूस कर लेना ठीक है टीक है कहा रहा है तजी ही लोग आमसर के यहिए है icing प्रॉक्सइंट है क्मोत देश के लिए कुछ बहूं अन्सेया दिए अपनी धरती से प्यार करते है kare अपने देश को प्यारकते है को बचाएं के लिए अपने देश को बचाने के लिए कहीं ना कहीं वह जारा श्रगल भी करते हैं अपने दुश्मनों से इसको अपनी कंट्री को बचा दे बहुत सारे ऐसे उधारन है आज की टाइम में भी अगर मैं बात करूं बॉर्डर पर ऐसे जवान खड़े हैं जो दिन रात बॉर को बचाने के लिए उनके अंदर कहीं ना कई जजबा है वह राश्च्र प्रेम है तो उसे हम क्या कहते हैं स्वतंतर से नानी बहुत अच्छा उधारन है जिनके लिए कुछ लाइन्स बहुत ज्यादा फेमस हो रखी थी सर्फरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखन किल नेक्स फिवर को पाढते हैं कॉम्डेटे का मतलब कया होता है जो सेंघी साइड से होता है एक ग्रूप को दो को को बिलॉँं करता है एक ही पार्टी को दो करता है जा कॉर्टे कंगरेमान calls के के अंदर के जितने gonna था अ इस आग देख नाना आज इस जाविए बश आप कर रही हूं तो इंडिया में जितने भी योधां हैं जितने फोजी हैं जितने सामने वाले ओपनेंट कंट्री से युद्ध कर रहे हैं तो एक ही जगा से बैसिकली से साइट से वार करना तो हमारा जो क्वेशन का आंसर था जो कि आप किसी भी स्टूडेंट ने नहीं दिया है वो यह था कंपाट्रियेट्स कंपाट्रियेट्स का मतलब होता है जब हम बहार जाते हैं जनले आप देखते हो मैं उधारन देकर ही समझाओंगी दुबाई का एक्जामपल लेते हैं उसमें अगर कोई मुश्किल आ जाती है और वहां पे जो इंडियन ऑफिसर होगा वो जाकर अपनी कम्मिटी अपने भारत के लोगों की मदद करेगा क्यूंकि वो भी उसी कंट्री को बिलॉंग करता है वो भी उसी कंट्री को का ही है जिस कंट्री के बाकी के लोग जो हैं मुश्किलों में है तो एक उधारन है एक डॉक्टर है जो की उनका नाम बहुत फेमस हुआता है इंडियन डॉक्टर थी यूँके इमें पोस्टेट थी उस दोरान और उन्होंने दो हजार लोगों की सेवा करी है कोविट के द इस प्लेस को बिलॉंड करते हैं इस पर्टिकुलर ब्लेस में आपका बर्त हुआ है तो वहां के आप नेटिव हो जहां के आप रहने वाले हो दूसरा मतलब जो होता है जो लोग अफ्रीकन थे अमारिकन थे जो औरिजिनली वहीं के थे उनके लिए भी नेटिव बोला जात है जब यूरोपियन उन प्लेस में अराइफ हुए कहांचे उससे पहले जो लोग रहते थे उन्हें भी हम नेटिव ही कहते हैं तो देखें हमारा जो आंसर बंदा याटिस कमपाट्रियेट्स आपको चार वर्ड्स क्लियर होंगे क्योंकि हम वोकाबलरी भी कर रहे हैं साथ तक में तो हमें चार वर्ड्स भी सीखने को मिले वन वर्ड सब्स्टिटूशन का हमारा आंसर था क्वेशन था ये ठीक है चलिए नेक्स क्वेशन है अपॉसन लर्निंग ट्रेड अंडर समवन हरीश गर्ग जी कह रहे हैं हंडर्ड परसेंट डिसकाउंट की मैं मिलू हरीश गर्ग यूट्यूब के बैचिज हंडर्ड परसेंट डिसकाउंट वाले अधी तक है न उतमें तो कोई चार्जिस आपने पे किये नहीं हैं संदीप चोहान कह रहे हैं मैं अलग लग बुक्स का पे करना पड़ेगा संदीप चोहान देखो एक मैने आपको महा पैक बताया था वह महा पैक में आपको सारी बुक्स मिल जाएंगी प्लस लाइफ सारे सेशन मिल जाएंगे प्लस प्रीवेस सेशन के रिकॉर्डिंग मिल जाएंगी प्लस आपको 5,19,520 मॉक टेस्ट प्रैक्टिस पेपर्स मिल जाएंगे सारे के सारे सब्जेक्स के तो वह 1-year की वैलिडिटी वाला बैच है 3,000 रुपीज में पड़ेगा और 2-years की वैलिडिटी का बैच 4,000 रुपीज में पड़ेगा और यह Y356 code लगाने के बाद इतने का पड़ेगा अदर्वाइज उस पे जो रेट है that is quite high तो वह directly मत लीजिएगा यह code apply करके discount आपको directly मिल जाएगा ओके everyone is saying DDD very good afternoon दिशु जी very good afternoon यार सभी को चलिए हमारा जो question का answer है D बोल रहे है apprentice पूल रहे है assistant कौन होता है जो किसी की मदद के लिए आता है है ना कुई मदद वह कहीं ना कहीं salary waste रखा जाता है assistant ही कहलाता है आप अपने under किसी को point करते हैं कि आप किसी को guide करेंगे साथ में वह आपकी helper भी होगा या आपके particular job में help करेगा secretary भी इसी तरह से होता है आपको कहीं ना कहीं help करता है clerk भी होता है school में clerk होते हैं जो जिते भी offices होते है operational offices होता है administration staff में clerk होते हैं तो c grade वाले जितने लोग होते हैं वो clerk होते हैं और apprentice का मतलब क्या होता है apprentice वो इंसान होता है जो कम तंखा लेकर किसी के अंडर काम करता है उसका motive तंखा नहीं होता उसका motive salary कभी भी नहीं होता उसका motive होता है काम को सीखना काम को जानना तो वो एक साय training करता है किसी भी particular कारिकर के अंदर किसी भी एक्सपर्ट के साथ में ट्रेनिंग करता है so that वो उस पर्टिकुलर फील्ड की जानकारी हासिल कर ले उसे हम क्या कहते है अप्रांटेस तो हमारा आंसर इस अप्रांटेस वेरी गुड यार आप सभी ने डी ही आंसर दिया है वेरी गुड चालिए do like this session and do share the session like or share, साथ साथ में ही करना होता है यार बाद में मैं भूल जाती हूं पढ़ाते पढ़ाते made or done without previous preparation इसे हम क्या कहेंगे? so four options are given here A, B, C, D इसे इसका अगर मैं बात करूं हम vocabulary words में इसको already कर चुके है आपको मुझे directly answer देना है That is correct, Mukesh जिते भी basically trades है उनको सीखने के लिए देखो एक theoretical किताबे होती है जो हम पढ़ते हैं सारी जंदर ये लगाके ना हम किताबों की पढ़ाई करते रहते हैं लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं हमें चीजों में confident नहीं होते क्योंकि हम practical training के उपर कभी भी focus ही नहीं करते theoretical पढ़ना is good लेकिन साथ-साथ में practical training लेना बहुत जरूरी है तो कभी भी मौका मिले practical training हमें हर चीज की लेनी चाहिए संदीप चुहान वान नियर के पाक पे भी discount है मैंने आपको बताया है थर्टीन थाउजन नाइटीन नाइटीन का पैक ट्रिपल नाइन का पैक है जो की मैंने आपको कूपन लगा के इतने का बताया है वाइट्री फाइप सिक्स कूपन लगा लो तो 3000 में आपको पैक मिल जाएगा गुड आप्टनून मुकेश जी अगर मैंने किसी को गुड आप्टनून नहीं बोला उज्वल सिंग जी गुड आप्टनून यह वाला सिननम आया था PSPCL में जी नेग्टिव चीना ने बोला है चीना ग्रोया नहीं कि नेटिव का सिननम PSPCL exam में आया था तो देखलो यार यही questions है वही आ जाके घुमफिर के आ रहे हैं तो इनको regularly एक-एक session को attend करना बहुत जादा जरूरी है ठीक है चल यह next answer देंगे आप मुझे तुरंत impromptu yes it is correct फटा फट से आपने कोई आपसे कोई बात पूछी जाती आपने उसका answer दे दिया ठीक है यहां फिर कोई speech आपको बोलने का मौका मिला है और वह speech आपने without preparation दिया है उसे भी हम impromptu कहते हैं यहां फिर इसका जो हमने vocabulary में समझा था that was extempore without any preparation extempore बहुत अच्छा vocab का word है जो हमने vocabulary में समझा है तो हमारा answer is be impromptu बाकी हमें सब आते immediate यानि जल्दी urgent मैंने urgent है बहुत important है prompt यानि again promptu से ही related है prompt so next है हमारा active passive voice का question है अभी जो previous 2-3 दिन में PSPCL में questions पूछे गए है active passive voice भी आया है direct indirect speech भी आया है तो यह मत सोचना कि front के exams में नहीं आया तो बात में नहीं आएगा questions डाल सकते है important है syllabus के अंदर included है yes on the sports speech native मनिंदन native का मतलब होता है resident भी हो सकता है जहां के आप रहने वाले हो है ना जैसे हम इंडियन है तो हम कहां के रहने वाले हैं हम native हैं इंडिया के यह अगर आप कहीं किसी city की बात कर रहे तो आप कहां के रहने वाले हो उस particular city के रहने वाले हो तो जहां कि आप president हो उसे हम native कहेंगे रीता rescue three puppies इसका answer आप मुझे फटाफट से बताएंगे हम उसके बाद trick यूज करेंगे अपना answer जानने के लिए यानि grammar का rule apply करेंगे answer को identify करने के लिए हमें क्या चीज़े देखनी है रीता देखना है three puppies देखने है rescue देखना है हमारा subject three puppies क्या है object rescued किस format में है that is simple past की format यानि active to passive में convert करेंगे तो हमने क्या समझा है plus one की formation करेंगे plus one की formation का मतलब हुआ अगर simple past में कोई चीज गिवन है next formation क्या होती हमारी past की continuous की that means हमें was, were की formatting add करनी है अब was आएगा या were आएगा यह भी identify करना जरूरी है तो यह किसके through हम identify करेंगे हम अपने object को देखेंगे अगर object हमारा singular है तो was आजएगा अगर object हमारा plural है तो were आजएगा yes object यहां देखते है puppies है तो puppies क्या है plural that means were की formatting आएगी r वाला eliminate कर दिया हमने फटाफट से यहां r वाला eliminate कर दिया were वाला रखा will be वाला eliminate कर दिया r वाला eliminate कर दिया तो यह हमारा answer है three puppies were rescued by Rita कितना easily हमने identify कर लिया है second वाला हमारा answer है next question Rahul is teaching the children in these slum areas again guys active passive voice का question है बहुत easily identify करके हम answer दे सकते है so you have to give me the answer of this question अगर कोई question नहीं समझ आता तो आप बिलकुल किसी बिना किसी hesitation के आप पूछ सकते यहां comment section में ठीक है guys do like this session like भी करना है like and watching के आप लोग like नहीं कर रहे हैं session को do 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 in को कि तोड़ तोड़ के हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं मेड लिख सकते हैं लेजिटी लेजिटी लेज़िटी अई टी आए तो बाद में इसको कनेक्ट कर दिया इन लेजिटी मेट बस वैसे बीच वाला आय जो है that is silent इसलिए उसके आवाज नहीं आती next is entrepreneur entrepreneur का आख मुझे देंगे बहुत important है बहुत बार exams में यह आचुका है वहीं से मेरी कोशिश होती है आपके papers में से ही मैं questions को लेकर आऊ that is correct हरीश्ची step sister step brother लकविंदर वैसे अगर आप यह rules पे भी देख लोगे ना इनमें भी almost सारे ही cover-up मैं करवा देती हूं बठाए एक rules का marathon या कुछ session रखोंगी किसी दिन डॉन्ट वर्यापने मुझे बोला है बहुत बार entrepreneur entrepreneur नहीं बोलना है इसको आन आ से बोलना है ठीक है यह याद रखना आन ठीक है ऐसे बोलना entrepreneur spelling देखते हैं और मतलब समझते हैं क्या है हमारा answer entrepreneur का मतलब क्यों होता है कोई व्यक्ति अपना काम शुरू करता है self business शुरू करता है उसे हम entrepreneur कहते हैं ठीक है अपना काम करता है उसके लिए उसके पास सारी skills होनी चाहिए ability होनी चाहिए growth होनी चाहिए knowledge होनी चाहिए training होनी चाहिए particular experience होनी चाहिए plus उसकी अपनी एक team होनी चाहिए जो उसको मदद करेगी entrepreneur में यह वाला spelling है हमारा third वाला P R E N E U R यानि की याद कैसे रखना है E cube आएगा और कुछ भी नहीं आएगा E cube है ठीक है E cube है बाकी सब easy हो जाएगा बीच में कोई A नहीं है बीच में कुछ U नहीं U तो यहां पर आएगा बट और कोई U नहीं है तो E cube की formation याद रखनी है यहां पर next पंजाब का महा पैक जो आप students पूछ रहे है वानियर की validity वाला है 3000 में मिलेगा आपको ठीक है और 2 years की validity वाला 4000 रुपीज में मिलेगा आपको आपको यह code याद रख सकते है यह वीडियो को दोबारा open करके देख सकते है यह code है coupon code जिससे directly आपको यह benefit discount मिल जाएगा ठीक है और पंजाब SSB का batch है जिसमें सारे faculty प्लस उनका जितना schedule है कौन से दिन कौन सी class लगेगी कौन से subject का क्या timings है वह already वहाँ साइट पे गिवन है जहां पे लिखा होगा study here करके उनको क्लिक करेंगे वहाँ पे आपको साइड डीटेल्स मिल जाएगी इसके अलावा we have P++B clerk के mock test available है 10 mock test है PSPCL clerk prelims हो गया है इसके लावा FCA watchman की series available है JE की series available है और यह सारी series वहाँ पे mock test available है Y356 code याद रखेंगे इस code से आपको directly benefit मिलता है 78% का discount अड़ा की app से purchase करने पर चलिए next question है question number 8 Spotting errors के question है तीन question पेपर में almost आते हैं दो से तीन question मिलते ही मिलते हैं अगर मैं बात करूँ PSPCL paper में भी आपको तीन question तो आय है spotting errors में तीक है easy है subject verb agreement सबसे पहले check करना है मैं आपको scan करने का method समझाती हूं मेशा subject verb agreement को सबसे पहले scan करो फिर उसके बाद conjunction अगर है तो उसे scan कर लो adverb है तो उसे scan कर लो preposition है तो उसे scan कर लो adjective है तो उसे scan कर लो दिशु सेनी P++B में computer की class भी है हांची होगी computer की class उसमें teacher है जो पढ़ाएंगे आपको computer का तो यू can purchase that batch अगर आपने नहीं खरीगा है Monday से classes start है यह entrepreneur से सूरज का शब कहरे विवेक बिंद्रा यह बहुत सारे entrepreneur हैं जिन्होंने self business start किया है आज अगर आप देखो यह जती भी apps बहुत ज्यादा famous हुई है self business से ही तो हुई है एक ही व्यक्ति है जिसने कहीं से कहीं किसी भी particular business को पहुंचाया है okay the reserve bank of India's decision to waive waive क्या होता है कम करना ATM charges have put banks in a difficult situation तो subject क्या है the reserve bank of India's decision India का फैसला का फैसला के फैसले नहीं है तो यहां पे अगर इंडिया का फैसला है तो that means subject जो चल रहा है हमारा that is in singular formatting अगर यह singular formatting है तो यहां पे जो इसने helping verb use किया है that should not be used in plural formatting that should also come in singular formatting तो हमारा answer यहां पे यह वाला बनेगा have की जगा has use होना चाहिए चीके next question question number 9 Amit started a small construction business 2 years ago when the country is enjoying a construction boom पूनम कॉर जी typing कैसे सीखे पंजाबी की पंजाबी की typing ना पंजाबी के एक बार classes लगा लो उसके बिना नहीं आ पाएगी क्योंकि हम English की typing तो फिर भी खुद से कर ले पंजाबी की typing सीखने के लिए जो typing वाले होते हैं उनके पास जाएए वहां से कुछ time ज़रूर लगाएए सीखने में कोई बुराई नहीं है अगर आप actual paper को करेंगे और उसके बार typing की कहीं ना कहीं problem आएगी तो येस आपको जाकर सीखना चाहिए हरीश ची कह रहे है अड्डा 24-7 के founder कौन है हरीश ची इनके founder है अनिल ची और सौरब सर है दो सर है ये दोनों सर इनके founder है यस ये भी एक example है entrepreneur की सी आना चाहिए सी में answer आप बता रहे हैं डी खुश्वन सिंग जी कह रहे हैं वेरी गुड यार बहुत अच्छे से आप students कैम कर पा रहे हैं answers को अमित started a small construction business two years ago मेरे को जो keyword मिला है that is ago मैंने बहुत बार समझाया है आपको ago keyword किसका होता है that comes in simple past simple past का keyword है कोई काम past में हुआ था था के लिए हमें यहां पे इस की जगा बॉस लगाना है simple अगर कोई statement हमारी past में चल रही है तो आगे की statement भी उसी को continue करेगी इसे हम कहते है जीरो conditional structure जीरो conditional structure अगर कोई condition नहीं है लेकिन front की statement हमारी past में है तो जो next statement होगी that should also come in past simple past तो yes यह हमारा correct answer है इस की जगा was आएगा ठीक है next question है byant byant का आप मुझे synonym देंगे byant का synonym देंगे यानि closest meaning पूछा गया है जीशु से नहीं कह रहें complete sentence is in simple past हाँ जी simple past में देवाई zero structural formatting चल रही थी उसमा okay Harish Garg is saying B Mangla Devi Ji is saying 4 Manindar Singh Ji is saying 2 Jishu Ji is saying B Frikashap is saying cheerful Mandip Ji is saying B Poonam Kaur Ji is saying B Nisha Ji is saying B everyone is saying B Ravni Ji और Harpi Ji ने भी बोला yes that is correct cheerful होता है but मतलब समझते है bind का मतलब क्यों होता है जो float कर सकता है That is never to float जो tear सकता है जोаниं में चल सकता है tear सकता है उसके अंदर एक ability होती है कि वो पानी में चलता fish इसका example होता है non bind के example होते है जैसे stone hey not? जो चीज़े ते ंचल नहीं सकती और whatever नहीं कि वह इसके example हो सकते है non bind के कि दूसरा जो इसका मतलब होता है दाट इस चेरफुल इंजॉइबल जो हसता रहता है खेलता रहता है खुश रहता है खुश मजाज का है दूसरों को हसाता है इंजॉइ करता है लाइफ को अप्टिमेस्टिक है पॉजितिव है खुश रहता है अब हसाता है तो मुझे जो ए जो चोटी एज में होते हैं वह में साथ कुछ रहते हैं उन्हें कोई परवाई है क्या दुनिया कह रही है बड़े होते होते कई ना कई वह जो थौट्स है मन में डेवलप होना स्टार्ट हो जाते हैं हमारा जो next word है that is sinking sinking का मतलब होता है डूबना जो चीज डूब रही है तो यहां पर टायटनिक का में एक्जामपल लेगा है डूबी थी आप सब इने मूवी भी देखी होगी है ना next है लेवलिंग का मतलब होता है कि जो आपने देखा होगा गलियों में महलों में या पर कॉर्णी में या पॉश इलाकों में भी लेवलिंग करने आते है बैसिकली ऐसे construction site पर आपको यह मशीन दिखती है लेवल की होती है equipment होते हैं जिनके थू हम यह लोग चेक करते हैं कि सड़क की leveling कैसी है और हाइट कैसी है हाइट से उपर तो नहीं है कोई सड़क या कोई नीचे दबी हुई तो नहीं है क्योंकि अगर लेवल बराबर का नहीं होगा तो पानी जो है हमेशा वहां पर रुका रहेगा पानी जो है वह नीचे की तरफ फ्लॉट करके नहीं जाएगा और सड़के खराब हो सकते हैं अगर प्रॉपरली लेवल ना हो गाडियां भी सही से नहीं चलेंगे अगर लेवल ना हो तो उसे हम कहते हैं leveling तो हमारा answer जो बनता है by ant का that is cheerful cheerful इसका मतलब होता है तो I hope यह सारे increasing होता है कोई चीज बढ़ना cheerful हमें पता है sinking डूबना leveling करना is level करना next question है हमारा direct indirect speech का दिशु सैनी ने science का example दे दिया है by ant force is applied in water if we put a ball in water with force but it comes back to the surface that is correct यहार एक force apply होती है साइन्स का example भी था मैंने नहीं दिया आपने वही same example जो दिया है great कविता कमबोज कह रहे है माम how to buy p3 plus b clerk test series कविता अड़ा 24 7 की app download करेंगे आप ठीक है उसके बाद mobile में आप download कर लीजेए वहां पे पंजाब state exams को खूल सकते हैं या पंजाब उपर search box में लिख सकते हैं वहां निटे store करके एक option आएगा store में जाएंगे store से आपको जो भी चीजे purchase करनी है test series purchase करना है books purchase करना है live batches purchase करने है जो Monday से start होंगे वहां से p2 plus b को open करेंगे उसको click करके आप purchase कर सकते हैं और purchase करते हुए वाइ 356 code जरूर लगा लेना यही coupon code है जो आपको direct discount दिलवाता है 78% को okay ddddd सरभजीत कौर कह रहे हैं मैं fees pay नहीं हो रही है आप एक बार दुबारा try करो paytm से कर लो उससे कर लो जो हमारी बाकी की apps धीन आप हैं जिस पर आप कर सकते हो डेबिट कार्ट से कर सकते हो अदर्वाइस ऐसा इशू नहीं आ रहा फिर भी कोई इशू आता है तो सबसे पहले set two की conversion किसमें हो जाएगी told में ठीक है यहां से तो हमें कोई hint नहीं मिला क्योंकि set two की conversion told में है अब यह वाली statement जो होती है न वर्ब की helping वर्ब जिससे हम कहते हैं यहां से direct हमें answer मिल जाता है 90% cases में आर यानि की present continuous की बात हो रही है आर इसमर किसमें आता present continuous में यह किसमें चेंज हो जाता है यह past continuous में change हो जाता है past continuous में that means आर चेंज हो जाएगा was और वर में according to the formatting तो was है ना she was looking very pretty she was are looking तो यह आर वाला सबसे बहले आप remove कर सकते हैं रित्तु told you that है ना तुमको बोला कि तुम बहुत सुंदर यह pretty लग रही थी तो रित्तु told you that you were looking very pretty तो यह fourth वाला हमारा answer है कैसे देखा इसको हमने देखो you तुम्हें ही कोई चीज बोली गई है तो that means हम इस वाले को convert नहीं करेंगे second subject को convert नहीं करेंगे third में क्योंकि यह बात मुझे directly मेरे लिए ही बोली गई है तो you का you ही रहेगा you were looking very pretty तो you were looking very pretty यहां देख लेते हैं you are looking very pretty यह तो eliminate कर दिया she was looking very pretty यह भी नहीं आएगा I was looking very pretty यह भी नहीं आएगा तो fourth वाला ही हमारा एक answer बच्चता है जिसमें you का you ही same रखेंगे हम ठीक है यह हमारा correct answer है fourth वाला चलिए last question है इसके बाद हम Hindu editorial का vocabulary करने वाले हैं error आ रहे है सरवजीत कौर कह रहे है हंजी मुझे पता है error आ रहे है तीन questions most publicly डालते है errors के आप इन्हीं की practice कीजी अगर आपने previous sessions नहीं देखे हैं do attend those sessions आपके लिए बहुत ज़्यादा helpful रहेंगे आप अच्छा आप उस error की बाद करें सरवजीत आप में को एक बार आप में को एक बार दिखा दो जो issue आ रहा है वहां से मैं solve कर दूंगी आपका जो भी issue है टेली ग्राम पर मुझे मेरे session के नीचे hello maam करके भीज दो है ना वहां से हम एक बार देख लेते हैं अगर कोई issue आ रहा है तो I said to him said to का conversion किसमें हो जाएगा asked मैंने पूछा कैसे पता चला told भी तो आसेता था previous question में हमने told किया यहां ask क्यों किया क्योंकि हम question की formatting समझेंगे reported speech में क्या बात है वो समझेंगे when did your school close किसीने कोई बात पूछी है तो पूछना को हम क्या कहेंगे asked तो when did simple सी चीज है ध्यान रखनी है यहां पर did पूछा गया तो did क्या है हमारा simple past तो rule कहता है simple past की conversion क्या है direct to indirect speech में that is past perfect past perfect में क्या formatting आती है had की formatting आती है अब हमारा रह गया option number two option number three अब यहां पर क्या चीज एक्स्ट्रा है if की formation extra है यहां पर if नहीं आएगा guys यहां पर simple formation चल रही है I asked him when his school had closed तो यहां पर third वाला हमारा answer रहेगा whether or if की formation question mark में आती है लेकिन यहां पर नहीं आएगी तो हमारा third वाला option ही answer है the Hindu vocabulary ठीक है start करते हैं आज के Hindu vocabulary के words जो कि important है हम सभी students के लिए first word is grueling grueling का मतलब होता है कोई ऐसा काम करना जो बहुत जदा tiring है जो बहुत जदा exhausting है जिसमें आपकी energy loss होती है जिसमें कोई भी ऐसा काम कर रहे है जिसमें हमें लग रहे है कि हमें weakness आ रही है यह energy loss हो रही है यह बहुत जदा fatiguing है बहुत जदा exhausting है उसे हम कहते है grueling तो मैंने example लिया है Mount Everest की tracking का यह किसी भी tracking का example आप ले सकते हैं जब हम tracking करते हैं तो जैसे जैसे हम height पे जाते हैं वैसे वैसे हमारा oxygen level है वो कम होना start हो जाता है क्योंकि वह particular areas में oxygen कम होती है वहां से हमें problem आना start हो जाती है चलते हुए tiring feel होता है exhausted feel होता है energy कम होनी start हो जाती है तो उसे हम कहते है grueling ठीक है याद रगने कोई भी ऐसा काम मैंने Mount Everest का example ऐसे ही ले लिया मुझे यह बात याद आई कि tiring होता है generally वश्ण suicide की यात्रा पे आप जाती हो बहुत अधा हर्मिंदर साहिच जी की यात्रा पे जाते हुआ मींज़ रुट्रप्राक से आगे है कोई भी ऐसे यात्रा में जाते है जूत ज्यात अधा का example आप समझ सकते है next around Japanese word मैं यहाँ लिख रही हूं रविशिंग वर्ड या beautiful या stunning या gorgeous या lovely कीसज़ें बताती हैं और सुन्दरता को बताने के लिए, अगर कोई इंसान आपको सुन्दर लगता है, अगर कोई बहुत सुन्दर है, उसके फीचर बहुत सुन्दर है उसका मन बहुत सुन्दर है तो देखने भी सुन्दर है उसका मन भी बहुत सुन्दर है तो उसे हम कह सकते हैं wonderful या कोई भी ऐसी बात के लिए भी हम generally words यूज करते है wonderful, super, splendid तो सुन्दरता को बताने के लिए हम ravishing words को यूज करते हैं यह आज के articles में था ठीक है? next है cryptic, cryptic का मतलब होता है कोई coding में बात करना cryptic का मतलब होता है, कोई secret mission होना cryptic का मतलब होता है कोई ऐसा जो छुपा हुआ होता है, suppose जो हमारी army बात करती है तो generally वो simple straightforward language use नहीं करती, जो terrorist आते हैं वो coding use करते हैं बात्चित करने के लिए, आपने वो movie देखे होगी राजी राजी में किस तरह से आल्या को coding सिखाई जा रही थी कि अगर आपने कोई बात समझानी है तो यह coding है, आपको यह याद रखने है तो यह reasoning में आप code को decode करते हो, तो वो जो concept है basically इसी चीज को follow करता है, cryptic को follow करता है कोई चीज है, hidden है, hidden मतलब जरूर है, लेकिन वो चीज चुपा हुआ है, वो सामने नहीं है next word is, retinence, retinence का मतलब होता है, कोई reserve है, मुझे इसका example लगा, mon basically इनका मतलब होता है मुझे भगवान बुद्ध, जो बुद्ध, लौड बुद्धा है, जो कि विष्णु जी के आठवे अवतार है, नौवे अवतार है, जो विष्णु जी के नौवे अवतार है, बुद्ध, उन्होंने मौन धारन किया था, मौन धारन करने का मकसद यही था, तांकि वो शा उस पर्टिकुलर मौन को हम क्या कहते हैं क्या क्या कहते है rety sı 한 क्या फोन होना चुक रहना बिल कुल ना पूलना कम बोलना दूसरा मतलब इसका होता है इंट्रो वर्जिन इंट्रो वर्जिन हमने ये समझा हुआ है बहुत बार वोकाबलरी के हमारी जो सेशन हुए है उसमें हमने ये बात को समझा है इंट्रो वर्जिन क्या होता है जो इंसान कम बोलता है जो दूसरे ग्रुप्स जैसे एक होता है एक होता है, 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 जो इंट्रो प्लस एक्स्ट्रो काम कॉंबिनेशन होता है, मिक्स्चर होता है, जिसे बोलना आता है, लेकिन वो situation को देखके बात करेगा, उसे जहां यहां नहीं लगेगा कि वह क्वालिटेटव बातों में इंडल्श नहीं करता है इंडल्ज नहीं करता है जो बहुत ज्यादा शाइख जो बहुत ज्यादा रिजुः जो कम बोलता है जो जिससे अपने आपको बोलना, मतलब अपने फ्रेंड्स बनाना भी नहीं आता, दूसरों के बीच में बैठ के वो समझी नहीं आता, उसको बोलना कैसे है रोजा मूवी में भी दिखाईती है, कोडिंग आर्मी, हाँ यार, कोडिंग तो देखो, जितने भी आम्ट फोर्सी या कांट्री से रिलेटेड मूवीज होंगी हो, उसमें कोडिंग वाला काम दिखाते हैं नेक्स्ट वर्ड इस लाकडेजिकल, लाकडेजिकल का मतलब होता है लाक ऑफ एनर्जी, लाक ऑफ इंतुजियाजम, जिसे हम लेजी कहते हैं, सूस्त रहना, अनर्जी कम होना, तो जनरली हम देखते हैं, लापरवाई कर जाते हैं, हमारे पास काम तो करने को बहुत कुछ ह नीजे Nast तो हमारी बहुत सारी है तो डू लिस्ट कहते हैं हम तो रेकल्वी तो हमारे परियोटी काम बहुत सारहे हम जानते हैं, धर काम करने वाले हैं लेकिन फर भी हम सुस्त रहते हैं, हम उसको काम को करते नहीं है तो लाक अफ曲, लाक उब एंथिजियाजम लैक ओफ डिटर्मिनेशन और केरलेस बिहेवियर को हम क्या कहेंगे लैक डेजिकल सुस्त्र है ना लेजी डिजिनेस दाट इस करेक्ट या पॉर कॉंपिटिटिव मैम आपकी कोई पेड क्लास है इंग्लिश की सोन्या चौधरी मंडे से क्लास स्टार्ट हो रही है पी ट्रिपल स्बी बैच में उसी में आपको इंग्लिश पढ़ाने जा रही हूं मैंने जो टाइम रखा है अपने सेशन का दाट इस 6.30 तु एट गंटे का सेशन होगा जिसमें हम ग्रामर बेसिक से शुरू करेंगे उसक करेंगे उसमें मैंने आपको word one word substitution भी पढ़ानी है मैंने उसमें vocabulary भी पढ़ानी है मैंने उसमें आपको आंटनम synonyms की class भी देनी है homonyms भी देने है confusing words भी पढ़ानी है तो Monday से मेरा बैक शुरू हो रहा हमारा P2B का आप उसमें admission ले सकते हैं सब्सक्राइब करना है कि किसी के रास्ते को काटना किसी की मतलब कोई काम कर रहा है कोई life में अचीव कर रहा है कोई success को पा रहा है कोई goal की तरफ बढ़ रहा है तो politically उनके रास्ते में रोडे अटकाने politically या फिर जान पूच के intentionally किसी को आगे ना बढ़ने देना इंटेंशनली तोड़ फोड लगानी मेरे को एक मुवी याद आती है इस पूरी situation से आप बोलोगे मैं मुवी के एक्जामपल हम इसलिए ले रहे हैं कली ना कहीं हमने देखी होंगी वो नायक मुवी थी आपके घर में लगा के देखते होंगे पक्का नायक में एक पॉलिटिकल जो अमरीश पूरी का जो भी पॉलिटिकल लीडर था उन्होंने सामने वाली पार्टी को खराक करने के लिए है ना, उनकी मुश्किलों को बढ़ाने के लिए दंगे कर दिये थे, तो दंगों को हम कह सकते हैं sabotage, यानि किसी की मुश्किलों को बढ़ाना, सामने वाले की छवी को बिवारना, सामने वाले के रास्ते को काटना, ताकि उसको मुश्किल आए वो आगे ना बढ़ सके, that is sabotage, ठीक है, next word is hitherto, hitherto का मतलब क्या होता है अच्छी लगती है example बहुत बढ़िया यार, मैं बहुत ज़्यादा नहीं देखती, जितनी देखी हुई है उनमें से example देदेती हूँ hitherto का मतलब क्या होता है जैसे बहुत अच्छा word है until, unless को hitherto कहते है अब तक को hitherto कहते है अब तक है ना, so far को hitherto कहते है thus far को hitherto कहते है up to now को hitherto कहते है देखो कितना अच्छा word है अभी तक हमने until, unless जादा सुना था, hitherto भी एक अच्छा word है, hitherto है ना, बहुत अच्छा word है अब तक के लिए अगर हमें कोई तो यह वर्ड यू Nous आखिर सकते हैं APPLAUSE इसका मतलब kya होता है एक Positive इसका मतलब समझेंगे एक Negative इसका होता हुआ यानि emotional feelings, emotional जब कभी कोई ऐसी feeling से आप connect हो जाते हो, जिससे आपको दुख होता है, एक इस मतलब को समझेंगे, एक emotional feeling से जब हम connect हो जाते हैं, जिससे हमें खुशी होती है, तो दोनों मतलब को समझते हैं, पहला मतलब हम लेते हैं, जब पूरी attack हुआ था, 2016 की बाद है न, जिनके जो basically defenders तो हमारी Indian army ही थी, लेकिन जो जिन्होंने शडंतर रचा था, जिसको हम perpetors कहते हैं, वो शडंतर रचने वाले जैशी मोहमद के team के, मतलब वो group सामने आया था, कि उन्होंने जिम्मेदारी लीती कि यह attack, यह काम हमने किया है, जिसमें 17 जवान जो थे मारे गे थे और 19 लोग गाहिल हुए थे, 19 जवान, तो जब हमने यह किस्सा, यह incident सुना था तो भारत का एक एक व्यक्ति चाहिए वो बच्चा है, चाहिए बड़ा है, चाहिए बुड़ा है, emotionally connect हुआ था, उन्हें दुख हुआ था, जब किसी को दुख होता है emotionally, किसी भी चीज को लेकर, यह मैंने extreme case लेकर बताया कि ऐसा कोई इंसान नहीं होगा, जिसको इस incident से दुख नहीं हुआ था, उसके बाद बहुत सारे attack हुए थे, बठानकोट में attack हुआ था, दो जानवरी को attack हुआ था, राप को तीन बजे attack हुआ था, ऐसे attack के बाद इंसान को दुख ही तो लगेगा, तो जो emotion है, उस emotion को हम pionate कहते हैं, पिटिफुल होना, रिग्रेट करना, जब आपके दिल को ठेस पहुंचती है, उसके लिए ये बात बोली जाती है, positive meaning देखते हैं, positive meaning, वो भी negative नहीं था, वो भी positive था, लेकिन हाँ, जब दुख होता है, जब आपको बुरा लगता है, उस sense में मैंने वो बात बोली है, जब आपको emotionally आपको अच्छा लगता है, emotionally कोई चीज आपको touch करती है, और आपको देश प्रेमी वाला emotions है वो जागते हैं, उसके लिए मैंने ये उधारन लिया है, hockey team का, hockey team 1948 में summer olympics में इनोंने gold medal जीता था, before independence की बात है, जब की उसके बाद बिंदरा ने shooting में जीता था, 2008 में summer olympics में ही शायद उनोंने जीता था, 2008 की बात है, तो 15 साल की उमर में उनोंने जीता था, gold medal पहला, तो उनकी feelings को समझो, जब उनोंने वो medal हासिल किया होगा, कितने साल से वो उसकी तयारी कर रहे होगे, या कितने सालों से ये hockey, अगर आपने वो gold movie देखी होगी, उसमें इस समय इनको खुद को, इनके घरवालों को और पूरे भारत को कैसा feel होगा, उस feeling को, उस emotion को हम क्या कहेंगे, पाइमियंट कहेंगे, तो मैंने दोनों तरीकों से आपको ये word समझा दिया है, दोनों way में ये word यूज होता है, इसमें हमें complete करना है, हां जी, बीजिंग में मुझ 40-40 साल के आसपास होंगी उनकी उमर, ठीक है, next word है, meticulous, meticulous का मतलब क्या होता है, अधिक साथान होना, चोटी-चोटी details के उपर work करना, अगर आपको याद होगा, एक मैंने spelling word डाला था, consentious, consentious का भी ये same मतलब था, एक word मैंने आपको spelling में डाला था, एक दिन, ठीक है, उसक चोटी-चोटी बारीकी हों को देखता है, जो इनसान, जैसे यहां पे मैंने घास का एक जामपल है, वो कैसे एक scale लेके उसको कट कर रहा है, ऐसा बहराल कोई करता नहीं है, लेकिन फिर भी लोग होते हैं, जो बहुत जाद है details को देखते है, left side पे example मैंने और लिया है, जिससे वो एक-एक word को बहुत ध्यान से detail में पढ़ रहा है, so that कोई गलती नहीं हो जाए, यहां पर यह चीज ठीक है, कि papers को हमें हमेशा ध्यान से पढ़के ही signature करने चाहिए, लेकिन ऐसे लोग होते हैं, जो बड़ी जामपल लिख रहे हैं, so that आपको यह भी याद रहे, बोलना कैसे है, मटी, क, य, ल, स, ठीक है, मटी, clear, yes, consent, yes, precaution को याद है, मैंने कैसे तोड़ के समझाया था, spelling का मतलब, buffering, मेरी वीडियो buffer कर दिया क्या, अभी clear है, guys, please tell me, is it buffering right now, okay, that's great, अगर अभी नहीं कर रही, deduce, deduce का मतलत क्या होता है, किसी परिनाम पर पहुंचना, निशकर्ष पर पहुंचना, इसका जो मेरे को एक्जामपल डारेक्ली याद आया, judge का एक्जामपल याद आया, judge क्या करता है, वो opponent parties, जो भी उनकी public party और जो दूसरी opponent party होती है, party A, party B, के पूरे facts को सुनती है, उनकी पूरी बातों को सुनती है, उनके साथ क्या घटना हुई है, जितने connected papers है, उनको सुनती है, जितने connected documents है, उनको पढ़ती है, फिर जाके किसी परिनाम पे पहुंचते है, judge, तो मुझे जो उधारन समझ आया, when I was preparing this, तो मुझे judge का example समझ आया, अगर आपको कोई और इससे related example याद आता है, समझ आता है, तो you can share in comment section, deduce का generally और example ले सकते हैं, general life में भी अगर हम बात करें, अगर हम कहीं जाना चाहते हैं, for example, कहीं marriage पे जाना है, ठीक है, किसी की marriage है, कोई relatives में marriage है, या किसी function पे जाना है, या कहीं पे भी बाहर गुनने भी जाना है, तो हम अपने घर पे सबसे पहले situations को देखते हैं, उसके अनुसार हम decision लेते हैं, तो किसी चीज को समझ के decision लेना, किसी निशकर्ष पे पहुंचना, आप बहुत समय से ये सोच रहे हैं कि मेरे बच्चे के exam जाएं या मेरे exam जाएं या मेरे exam जाएं खुद के, जिसके through आप आखे decision तक पहुंस्ते हैं, उस decision को हम deduce कहते हैं, जब step by step एक thought एक विचार आपके मन में आता है कि वह काम मुझे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, उस particular step को हम deduce कहते हैं, पंक्लूर, हां जी, that's creator, यह थी हमारी आज की vocabulary, जब vocabulary के session आता है, जब चलता ही रहे, अच्छा भी लगता है, मजा भी आता है, समझने में, बहुत सारे नई version जो हम सीखते हैं, मैंने ये बात कही थी, इस Sunday को नहीं, next Sunday से जब आपके papers एक दम over हो जाएंगे, PSPCL वाले भी next Sunday से हम कुछ इस तरह का routine रखेंगे, कि हम marathon Sunday को रखेंगे, जिसमें हम पूरे हकते की vocabulary को revise करेंगे, क्योंकि ऐसे पढ़ते रहे, पढ़ते रहे, बहुत सारे words जुड जाएंगे, लेकिन याद कितने रहेंगे, वो भी देखना जरूरी है, तो याद रखने के लिए, एक weekly session रखेंगे हम marathon, जिसमें we will include, basically हम वो सब चीजे include करेंगे, जैसे कि हमारे synonyms होंगे, antonyms होंगे, idioms होंगे, और vocabulary होगी, ठीक है, next Sunday से हम ये start करेंगे, coming Sunday से कल को मैं ये start नहीं कर रही हूँ, इकबाल चहल, I hope it is clear now, अभी ये दिकत नहीं आ रही, साश्रीकाल लवली जी, चलिए, good job guys, ये वो students है, जिन्होंने कल देखो इतनी बड़ी list होगी, मुझे सोचना पड़ा कि ये paper में एक में slide में आएगा भी या नहीं आएगा, तो very good ya, मुझे बहुत अच्छा लगा, आप सुपी students ने बहुत अच्छे से इसको answer किये है, प्रीकाशब जी, as usual, she is regular guys, आप सीखना चाहिए हमें एक दूसरे से motivate, motivation हो लेना चाहिए, प्रीयंका गमा जी, जिशु सैनी जी, रजिंदर कौर जी, आम दीमन जी, मुकेश कुमार जी, रवनीत कौर जी, अनुछ लोतरा जी, कमल बुलर जी, रविंदर कुमार जी, मिनु शर्मा जी, great guys, एक दूसरे कर दिये हैं, तो home assignment का question करना जरूरी है, क्योंकि कोई भी question paper में आ सकता है, एक पूरे session में मेरी कोशिश होती है, मैं ज्यादा से ज्यादा questions की आपको revision करवा हूँ, प्रिकाशब जी कह रहे है, ma'am thank you so much, last session में मैंने answer भी नहीं दिया था, तब भी आपने मेरे नाम mention किया था, मुझे बहुत अच्छा लगा, thank you so much, yeah, I love you guys, इसलिए मैं भूंती नहीं हूँ, अभी भी student को मुझे बड़ा मज़ा आता है, ma'am आपकी playlist में video private हो गए, please upload करवा दो, मंगला देवी, कोई private नहीं हुआ है, यार, मेरी playlist में video, एक बार, comment section में आप मेरे को, यहां पे hello link दो, मैं playlist आपको send कर दूँगी, कोई भी ऐसा video नहीं है, जो private होगा, वो private होता है, जिसमें कोई technical issue हो, otherwise नहीं है, private, 60 videos होने चाहिए, 58 to 60 videos होने चाहिए उसमें, चाहिए, हमारी question थे, cock and bull story मतलब, मंगडञ़ंत कहानी, जिसे हम बोलते हैं, जूटी कहानी, fake stories जिसे हम कहते हैं, कोई भी मंगड़ंत बात सुना देना, जूटी कहानी सूना देना, किसी को कहानी सुना रहे हैं, बात सुना रहे हैं, तो उसमें नमक मिल्च लगा गए कोई fake कहानी, imaginative story बता रहे हैं, कोई real नहीं है, सच नहीं है, सब fake है, उसे हम कहते हैं cock and bull story, तो answer था unimproperable or unbelievable story, जिस पे विश्वास भी नहीं किया जा सकता है, वैसी कोई कहानी सुना दी, तो जैसे generally हम दोस्तों में, सुनते हैं न, मैं forest में जंगल में गया था, मा पर शेर आ गया, शेर से मैंने हमला किया, उसको गोली मार दी फ्लाना डमकाना, ऐसी बाते हैं जिस पे आप believe नहीं कर सकते, कि यार एक इंसान कैसे ही काम कर सकता है, तो B हमारा correct answer है, ठीक है, next home assignment का question था, cut to the chase, मतलब directly point पे आना, फाल्तों की बाते न करना, ऐसे बहुत से लोग है, इंसान है, जो बोल गुमाते रहेंगे, point पे वो नहीं आते, लेकिन cut to the chase का मतलब होता है, to get to the point without wasting time, पिना किसी समय को बर्बाद किये, get to the point पे, point पे आना, point पे मुद्दे की बात करना, जिसे हम कहते है, next हमारे questions, जो आज की home assignment है, वो है, य यह आपको students spot the error के questions है, यह आपको comment section में लिखने है, जब video off हो जाएगा, बद हो जाएगा, उसके बाद comment section में, जब भी आपको आज समय लगेगा, आप ज़रूर देखना, और आज कल Sunday है, तो Sunday को जो students previous sessions को नहीं देख पाए, या जिनोंने attend नहीं किये है, मेरे sessions, वो Sunday को ब वीडियो को जरूर देखो, thank you, Dishuji, Dishuji कहारे है, thank you ma'am, we really appreciate your teaching, thank you guys, मुझे बहुत अच्छा लगता है, मैं आपकी मदद कर सको, और मैं चाहती हूँ, आप लोग success को पाए, कोई success मुश्किल नहीं होती है, कई ना कई हमें proper guidance नहीं है, तो वो guidance देने की मेरा एक काम है, जो मैं कर रही हूँ, तो बश मैं अपने काम को अच्छे से कर रही हूँ, और मैं बिल्कुल शद्धा से कर रही हूँ, और मैं यहीं चाहूँगी, आप भी बिल्कुल लगन से अपनी पढ़ाई कीजिए, ठीक है, तो guys, यह हमारे batches है, and do like the session, like नहीं किया है, अगर session को ज students, जिनको English समझ ही नहीं आती है, जिनको मुश्किल लगती है, उन सभी students तक यह sessions को पहुंचाना बहुत ज्यादा important है, दिशु सेनी, कल को नहीं मैं मैं आरथान लेंगी, क्योंकि कारण मैंने यह बताया है, जो मैं सोचा है, PSPCL का exam चल रहा है, तो Sunday को भी exam है, students का, तो next Sunday से हम Hindu editorial vocabulary के session को start करेंगे, इससे आपका revision भी होगा, इससे आपको बहुत ज्यादा मदद भी होगी, जिसमें हम include करेंगे, idioms को भी include करेंगे, synonyms को भी include करेंगे, antonyms को भी include करेंगे, one word substitution को भी include करेंगे, प्लस हिंदू एडिटोरियल की वो कापड़ी भी इंक्लूड करेंगे तो नेक्स सेंडे से स्टार्ट करते हैं कमिंग सेंडे जो कल को संडे है उसमें आइधिंग सो पेपर है सभी स्टूडेंट के वो मिस हो जाएंगे वरना ठीक है चलिए गाइस यह सेशन है बैचिस है जो आप पर्चेस कर सकते हैं पंजाब का ट्रिपल स्टी का बैच है मंडे से हम क्लासिस स्टार्ट करने जा रहे हैं वाइट 3 5 6 कोड है कूपन कोड इसको अपलाय कर लो ना जब भी आप बैच को पर्चेस करते हो यह कूपन कोड से डारेक्ली आपको यह ट्रिपल स्टी का बैच जो है 1759 रुपीज में मिल जाएगा जो की आपको शो कर रहा होगा 7999 का देखो कितना ज्यादा अंतर है डारेक्ली 78% का डिसकाउंट इसमें आपको मिल जाएगा इसमें आपको मॉक टेस मिल रहे हैं 500 के आसपास और 4 e-books अवेलेबल हो रही है फ्री ऑफ कॉस्त है उसमें अलग से पर्चेज नहीं करनी दो साल तक जितने भी एक्जाम चाहेंगे उसकी हम आपको तयारी कराएंगे इंग्लिश की क्लासिस आप इंडिविजुली भी अटेंड कर सकते हो जरूरी नहीं है अगर आपको बाकी सब्जेक्ट जो जो सब्जेक्ट चाहिए वो भी लगा सकते हैं वैसे तो सभी लगाने हैं कोई ऐसा सब्जेक्ट नहीं है जो आपके इंडिविजुल बैक्चिस भी उसमें टेंग कर सेते हैं तो कंजाब का महा पैग जो है बहुत अच्छा एक ओपर रहती है डील रहती है सब्सक्राइब कर देंगे जो आपको याद रखना है कोई बैच पर्चेस करते हुए ले सकते हैं अगर कोई समझ नहीं आएगा तो आप मेरे सेशन के नीचे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं वहां से हम कनेक्ट कर लेंगे अदुवाइस कमेंट सेक्शन में भी आप लिख सकते हैं वहां से भी हम कनेक्ट कर लेंगे चलिए गाइस मिलते हैं थैंक्यू आव ग्रेट डेव